असामकूम दोस्तों और वेलकम टो एड्माइरल उमीद करती हूँ आफ सब हैरियर से होंगे आज जो स्टेच हम बनाना सीखेंगे उसका नाम है डॉटेट डबल स्टेच तो आए शुरू करते हैं डॉटेट डबल स्टेच बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 27 चेंश बना लिए इसके बाद हम डबल क्रोशेट पनाएंगे पहले तीन चोड़ के फोर्थ में हमने डबल क्रोशेट स्टेच बनाना है अइसके बाद नेस्ट मिख इसी तरह पूरी लाइन में हमने डबल क्रोशी स्टिच बना देना है पूरी रो मैंने कम्प्रीट कर ली है अब इसके बाद हमने नेक्स्ट रो में डॉट्स बनाने हैं डॉट्स बनाने के लिए मैं दूसरा कलर यूज करूंगी यहां पे आप इस कलर को ब्रेक भी कर सकते है लेकिन मैं ब्रेक नहीं करूंगी क्योंकि यह बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा अगली रोज में वार्बर कलर अटाच करना जहां पर अपने यह लास्ट वाला कलर चोड़ा है उस कलर के पास ही हमें एक नॉट बना देंगे बिल्कुल इस तरह अब सबसे पहले हमने एक सिंगर कोशी बनाने है इसके बाद इसी स्टिच में एक और सिंगल कोश है अब हमने तीन चेंज बनानी है वान टू थ्री तीन चेंज बनाने के बाद नीचे तीन डबल कोशे के बाद हमने एक सिंगल कोशे बनाना है और यहां पर हम इन दो डबल कोशे के बीच में से लेंगे सिंगल कोशे किना लिए अगले में भी दीन चेंज में आने के बाद दीन डबल कोशे के बीच में से एक सिंगल कोशे नौट आगे में बिल्कुल यही करना है रो कंप्लीट करने के बाद ऐसी दिखेगी हमने यहां पर यह एक बड़ा लूप बना के छोड़ दे अगले तीन डबल कोशे है अमने इस वाले रिंग बनाने है में चीज जो आपने याद रखनी है कि जितने डबल क्रोशेस पर्स रो में बनाये हैं उतने ही थर्ड रो में बनाने है थर्ड रो कंप्लीट हो गई है फॉर्ड रो बनाने के लिए बिल्कुल जैसे सेकंड रो बनाई थी यहां है three रोड रोड दाने ना ही सबसे पहले थर्ड रो तक पौंचने के लिए दो जीनस बनाने सेब्सके घान उसीदार सिंगल क्रोशे बना लेना है पहले डबल क्रोशे बनाना है और यहां पर जैसे नीचे डॉट बनाया है इसी तरह यहां पर भी एक डॉट बना वेना है सिंगल कोशे के मापिसे दो कलर्स यूज करे रही हूँ और वह भी बगैर ब्रेक किये इसलिए यह थोड़ा यहां से एंड्स थोड़े रफ होंगे कि अगर एक कलर यूज किया जाए तो यह एंड्स के प्रॉब्लम नहीं होगी और अगर कलर भी बेक किया जाए तब क्रोब्लम नहीं होगी वांद डो प्री पहलगी तरह उसी तरह तीन डबल क्रोशे छोड़ने हैं और सिंगल क्रोशी स्टिश अगें थ्री चेंज सिंगल क्रोशी स्टिश सारी रो बिल्कुल इसी तरह कंप्लीट करेंगे पैट्रें कुछ और रोस करने के बाद कुछ इस तरह कर देखेगा उमीद करते हूं आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना ना भूलिएगा कि और कौन सा स्टिच आप लोग सीखना चाते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना बहुत हैयाल रखेगा अलहाफिस झालहाफिस